नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करेंगे Rose flower plant, जो कि आपके पास Cinder media में लगा हुआ Rose flower plant है। उस Rose flower plant का June month में आप कैसे Care करेंगे और क्या-क्या करना है आपको इस प्लांट को अभी मानसून आने से पहले ही, इसलिए मैं इस वीडियो को लेकर आए हैं दोस्तों। ये देख पा रहा है मेरे सामने जो Rose flower plant है, इसमें काफ़ी सारे बेसल शूट्स पहले से ही है। इससे पहले भी मैंने एक बार शेयर किए थे। और अभी ये देखिए जो न्यू बर्ड्स आ रहा है, दो ये दो बेसल शूट्स और भी आए हैं। और साथ में थोड़ा सा और दिखाते हैं आपको, और न्यू बेसल शूट्स और भी आने वाले हैं, वो देख पा रहा है। ये देखिए वन और ये एक दो, और साथ में और भी थोड़ा सा दिखाते हैं इसके पीछे की साइड। ये देखिए और दो बेसल शूट्स है, यहाँ से आएंगे। ये देखिए एक, ए एक, दो, ऐसा करके इसमें बहुत सारे बेसल शूट्स आते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा बेसल शूट्स आए हैं इसमें। और मेरा प्लांट जो है बिल्कुल घना या बुशी बन चुके हैं। अभी लगभग मानसून आने वाले हैं और कहीं कहीं प्री मानसून भी चालू हो चुके हैं, इसीलिए इस वीडियो को मैं लेकर आए हैं। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, अभी समर सीजन में आपका फ्लावर प्लांट में काफ़ी ज़्यादा फंगस का अटैक भी था, कुछ पेस्ट भी था। आप लोगों ने फंजीसाइड, पेस्टिसाइड सभी चीज़ का स्प्रे किए हैं बहुत ही अच्छा से, और आपका प्लांट हेल्दी भी है। लेकिन उसके बाद भी प्लांट में जो इन्फेक्टेड लीफ है, अभी जो भी लीफ इन्फेक्टेड होंगे, देखिए कैमरा से आप देख पा रहे हैं, ये जो इन्फेक्टेड लीफ है, इस इन्फेक्टेड लीफ को किसी सीजर से कट कर देना है। इसीलिए कट करना है, देखिए जो लीफ है, लीफ के नीचे ये देखिए एक नोड है, यहाँ से एक ब्रांच आएगा। आप अगर इन्फेक्टेड लीफ को अलग नहीं करेंगे तो ये जो ब्रांच है, ये ब्रांच भी इन्फेक्टेड होगा। इसलिए अपने को जितनी भी लीफ ख़राब देखेगा वो लीफ को ऐसे करके हटा देना है। ये देखिए ऐसे करके हटा देंगे। हटा देने के बाद शाम के टाइम एक बार फंजीसाइड स्प्रे कर देना। ये देखिए जिसको काट किए हैं यहाँ से भी एक नोड है, ये देखिए यहाँ से भी एक ब्रांच आएगा। ऐसे करके जितनी भी लीफ होंगे सबको अपने को अलग कर देना है। ये देखिए एक लीफ यहाँ से देख रहा है, ये देखिए इसको भी कट कर देंगे।
ऐसे करके आपको पूरे लीफ अलग कर देना है और कहीं अगर डाई बैक समझ में आता है आपके प्लांट में तो उसी डाई बैक को भी आपको कट कर देना है और फंजीसाइड का पेस्ट लगा देना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। देखिए, मेरे इस प्लांट में डाई बैक तो नहीं दिख रहा है, लेकिन आपके प्लांट में अगर डाई बैक दिख रहा है, मान लीजिए ये जो ब्रांच है, ब्रांच में इतना डाई बैक है तो आपको कट कहाँ से करना है मैं बता देता हूँ। यहाँ तक अगर डाई बैक है, ये ब्रांच अगर सूख चुके हैं तो आपको नीचे से और एक से डेढ़ इंच नीचे से इसको कट कर देना है, ताकि ये जो इन्फेक्टेड पार्ट है ये अंदर से भी सही निकले। यहाँ से आपको काट करना है तो आपका प्लांट बच जाएगा, आपका ब्रांच बचा हुआ रहेगा। मेरा प्लांट में कुछ लीफ और भी ख़राब है, मैं उस लीफ को हटा देते हैं पहले, फिर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। इन्फेक्टेड लीफ मैंने पूरे हटा दिए हैं। ये देखिए, लगभग इतने सारे इन्फेक्टेड लीफ जो है मैंने हटा दिया। ऐसे करके आपको आपका प्लांट को केयर करना है। और शाम के टाइम ध्यान रखिएगा, आपको फंजीसाइड, आपके पास जो भी फंजीसाइड है वो फंजीसाइड यूज़ करना है, स्प्रे करना है। दो ग्राम एक लीटर पानी में रिजल्व करके आप स्प्रे कीजिएगा, आपका प्लांट अच्छा रहेगा। और इसके साथ चलिए अब फर्टिलाइज़र के लिए बात करते हैं। इसमें देखिए, हमेशा ही मैं केमिकल फर्टिलाइज़र देता हूँ और केमिकल फर्टिलाइज़र जो फर्टिलाइज़र मैंने बनाए हैं Green garden द्वारा जो डेवलप किया गया है, जो एक Mix fertilizer है, मैं उसी फर्टिलाइज़र को देता हूँ। और अभी समर सीजन में मैंने दो टाइम फर्टिलाइज़र दिए हैं और अभी भी आपको दो ही टाइम देना है, ध्यान रखिएगा। इनकेस अगर आपने फर्टिलाइज़र बना लिए तो बहुत ही अच्छी बात है, और अगर आपने फर्टिलाइज़र नहीं बना पाया तो ये देखिए, ये फर्टिलाइज़र मैं भी सेल कर देता हूँ। बहुत सब्सक्राइबर ऐसा है जिन लोगों ने मेरा फर्टिलाइज़र ख़रीदा है और उन लोगों को फ़ायदा मिला है। इनकेस आपको अगर परचेस करना है तो आप, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा एक मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ रहेगा, आप व्हाट्सएप कीजिएगा तो आप तक फर्टिलाइज़र पहुंचा दिया जाएगा। और दूसरी बात यह है, ये फर्टिलाइज़र आप कैसे तैयार करेंगे, इसके लिए एक लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देखकर भी इस फर्टिलाइज़र को बना सकते हैं, अपना घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ आप हमसे परचेज़ कीजिए, मैं सिर्फ हेल्प करने के लिए बताता हूँ। आपसे अगर नहीं बन पाता तो आप हमसे परचेज़ कर सकते हैं। और मैं हमेशा ही ये Mix fertilizer जो है Green garden द्वारा Mix fertilizer बनाया गया, इसी फर्टिलाइज़र यूज़ करता हूँ। तो देखिए, उसके बाद जो रिज़ल्ट है, सिर्फ मेरा इसी प्लांट में नहीं और भी प्लांट है, एक दो प्लांट और आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ। ये देखिए, ये जो प्लांट है ये आप देख पा रहे हैं, ये प्लांट है, आप देख पा रहे हैं, इसके भी जो नीचे की जो बेसल शूट्स है आप देख सकते हैं, ये देखिए, और वो देखिए और भी बेसल शूट्स आ रहा है। ये देखिए फ्लावर भी है और साथ में जो बेसल शूट्स है वो आप देख पा रहे हैं, ये देखिए, ये देख पा रहे हैं साथ में, ये देखिए। और तो मैं जो फर्टिलाइज़र यूज़ करता हूँ सेम फर्टिलाइज़र आप लोगों के साथ मैं शेयर करते हैं। चलिए अब फर्टिलाइज़र देते हैं, कैसे करके फर्टिलाइज़र देंगे वो आप लोगों के साथ हम आप शेयर करते हैं। इस प्लांट में बेसल शूट्स के साथ साथ और भी जो न्यू ग्रोथ है, देखिए, ये देखिए न्यू ग्रोथ जो आ रहा है काफ़ी अच्छा है। ये देखिए ऊपर भी है और साथ में इसमें फ्लावर भी है, आप देख पा रहे हैं। तो ऐसा करके आपका प्लांट में अच्छा न्यू ग्रोथ भी आना चाहिए। इनकेस अगर नहीं आते हैं तो आपको मेरा ये फर्टिलाइज़र यूज़ करना चाहिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। चलिए अब फर्टिलाइज़र ले लेते हैं। सबसे पहले अपने को लेना है एक लीटर वाटर। ये देखिए मैंने एक लीटर वाटर लिए हैं। अब एक लीटर वाटर में आपको ये जो Mix fertilizer है इसका पाँच ग्राम, समर सीजन में अपन ने चार ग्राम मिलाए थे, अभी पाँच ग्राम लेंगे। ये देखिए मेरा एक ग्राम का टीस्पून है, ये एक ग्राम का है, तो मैं इसमें पाँच ग्राम मिला दूंगा। एक, दो, आपके पास अगर पाँच ग्राम का चम्मच है उसको उससे एक चम्मच लेना, तीन, चार, पाँच, ये पाँच ग्राम हो चुके हैं। अब इसके साथ जो मिलाना है मैं बता रहा हूँ, ये देखिए ये मेरे पास है पावर प्लांट ग्रो, ये एक पीजीआर है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। आपको आपके पास जो भी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है उसको मिलाना है, आपको ध्यान रखिएगा जो बायो प्रोडक्ट है उसी को मिलाना है, केमिकल प्रोडक्ट को आपको नहीं मिलाना है। तो इससे मैं दो एम एल लेंगे, एक लीटर पानी में दो एम एल यूज़ करना है। मेरे पास ओमेगा गोल्ड प्लस है, मैं कभी ओमेगा गोल्ड प्लस यूज़ करता हूँ, कभी पावर प्लांट ग्रो यूज़ करता हूँ। तो आपके पास जो भी है आप वो इसको यूज़ कर सकते हैं। इन केस अगर ये पीजीआर नहीं है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आपके पास नहीं है, तो आप Sagarika, ये देखिए Sagarika जो कि इफ्को कंपनी का है, सीवीड लिक्विड एक्सट्रैक्ट है, इसको आप यूज कर सकते हैं। इसके अंदर भी बहुत सारे हार्मोन्स है, ट्रेस एलिमेंट्स है और ये भी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का काम करता है, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसको आप अगर यूज़ करेंगे तो इसको यूज़ करने के लिए भी दो एम एल लेना है। चलिए आज इसी के यूज़ करते हैं आप लोग के साथ। आज मैं आप लोगों के साथ ये जो Sagarika है इसी को यूज़ करेंगे। और ये देखिए मेजरिंग कैप है, इसमें हम लेंगे दो एम एल। ये देखिए इसमें थोड़ी सी डाल देंगे दो एम एल क्वांटिटी में। ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, लगभग पाँच एम एल हो गया, थोड़ा सा कम कर लेते हैं। ये हो गया दो एम एल। ये देखिए दो एम एल एक लीटर वाटर में डिज़ोल्व करेंगे और डिज़ोल्व करते ही आपका जो वाटर है, वाटर का जो कलर है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। इसके बाद अच्छा से डाइल्यूट कर लेंगे, बहुत ही अच्छा से आपको डाइल्यूट कर लेना है। ये देखिए ये जो काफ है, काफ से मैं डाइल्यूट कर लेता हूँ। इसमें फर्टिलाइज़र प्लस Sagarika जो कि एक पीजीआर है, एक टॉनिक भी बोल सकते हैं आप, विटामिन्स है। ये बहुत अच्छा से डाइल्यूट होने के बाद अपने को यूज करना है। और आप अगर Sagarika को आप अगर स्प्रे करना चाहते हैं तो पंद्रह दिन Cinder media में आपको हफ्ते में एक बार दो एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके स्प्रे करना है। फॉलियर स्प्रे भी करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप देखिए फर्टिलाइज़र दे देते हैं। ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र अभी अपना तैयार हो चुके हैं, ये फर्टिलाइज़र देखिए इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा कलर हो गया। आप इसमें से 200 से लेके 300 एम एल, ये देखिए मेरा जो काफ है ये ढाई सौ एम एल का काफ है, ये आपको एक प्लांट में दे देना है, ऐसे करके दे देना है। ये देखिए दे दिए हैं, ऐसे ही करके आपको देना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये Sagarika और नहीं तो पीजीआर मिला के हफ्ते में एक बार देना है और हफ्ते में एक बार ओनली वाटर में डिज़ोल्व करके आपको फर्टिलाइज़र एक ग्राम एक प्लांट में, ये देखिए एक ग्राम एक प्लांट में, यानी कि पाँच ग्राम एक लीटर पानी में डिज़ोल्व कीजिए और उसके बाद उसमें से एक मग, एक मग से एक कप आपको प्लांट को देना है।
इतना ही देना है। और एक बात है, अभी आपका फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा से बुशी होने वाले होंगे, इसीलिए आपको micro nutrient chelated micro nutrient जो कि मल्टी माइक्रो न्यूट्रेंट होता है, इससे पहले की वीडियो में मैंने बताया है, जो कि amoxicillin combi two multiple micronutrient और मोबोमिन मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट जो भी है आपके पास, नहीं है तो आप बाई कर लीजिएगा। उसका दो ग्राम एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके वीकली एक बार आपको स्प्रे करना है, इसको ध्यान रखना, तो आपका प्लांट सबसे अच्छा होगा, बहुत फ्लावर आएंगे, बहुत ही बुशी होंगे। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोगों को पूरा चीज़ समझ में आज आ गया होंगे। इनकेस अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। लेकिन और एक बात है, इसमें आपको इमिडाक्लोप्रिड और इंट्रेपिड, एक बार इमिडाक्लोप्रिड और एक बार इंट्रेपिड स्प्रे करना है। इमिडाक्लोप्रिड वन एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके स्प्रे करेंगे और इंट्रेपिड दो एम एल एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके आपको स्प्रे करना है, तो आपका प्लांट अच्छा रहेगा, माइट्स नहीं लाएगा, पेस्ट नहीं लाएगा। देखिए मेरा जो प्लांट है, ये देखिए न्यू जो लीफ है, ये देखिए कितने अच्छे आ रहा है, इसमें कोई भी डिजीज़ नहीं है, बिल्कुल लीफ कर्ल नहीं है, लीफ जले भी नहीं है। ऐसे आपका भी प्लांट ऐसे ही होगा। चलिए दोस्तों आज यही तक है, फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नई जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.